बिस्व परसिद्ध स्रावनी मेले के दोरान सुल्तान गंज में पंडा पर्मान पत्र दुकांदार पर्मान पत्र सहित अन्य पर्मान पत्र बनाने के लिए निकाले गए निविदा में सुल्तानगज नगर परिषत के सवापती राजकुमार गुड़ु और उनके सायोगियों के द्वारा टेंडर दिये जाने के एबज में 2,00,00 मांगे जाने का आरूप संबेदक द्वारा लगाये जाने को लेकर सुल्टानगन नगर परिशत के पारसदों में आक्रोश देखा जा रहा है नगर परिशत के सभी पारसदों ने बैठक कर इस पर कड़ी आपत्ती जताई है पारसदों का साफ कहना है कि पिछले वर्स प्रमानपत्र निर्गत करने वाली संस्था के दौरा काफी अनिमित्ता बरती गई थी जिसके कारण सुल्टानगन नगर परिशत की काफी बदनामी हुई थी इसके बाद हम सभी पारसदों ने नगर सभापती से या अग्रा किया कि परमानपत्र बनाने का कारे विभाग ये किया जा है जिससे ऐसी संस्था को लूट की छूट नहीं मिले उसी के आधार पर विभाग के दौरा इस वार परमानपत्र बनाने का कारे सुल्टानगन नगर परिशत के दौरा कराया जा रहा है वहीं इस पूरे प्रकरन पर सुल्तान गज नगर परिशत के सभापती राजकुमार गुड़ू ने कहा कि पूरी पार दर्शिता के साथ इस बार सुल्तान गज नगर परिशत के द्वारा परमान पत्र बनाने का काम विभाग अस्तर पर किया जाएगा इससे नगर परिशत के राजस्व में तो व्रिद्दी होगी ही साती सात वैसे लोग जो नगर परिशत के नाम पर स्रावनी मेले के दोरान पंडा दुकांदार और कामरियों को लूटने का प्रियास करते हैं उनके मनसुओं पर भी पानी फिर जाएगा साती राजकुमार गुड़ो ने कहा कि लूट सहर कितना स्वास्त्र है स्वक्षर है और जो भी यहां पर गंदगी था उन्हें दूर करने में लगे हुए हैं और इस गंदगी को दूर करने में किसी को पीड़ा भी हो रहा है तो निशित रूप से वो लालचन लगाएंगे साफ जोटा है जो संबेदक था पिछले साल हम सब लोग जाकर के पंदा को घाट पर जाकर के बयान भी लिये हैं मोबाइल में रिकाउड भी है वहां पर 226 रुपिया लेता था हमारे नगर परिशद का तोहिन हो रहा था कि नगर परिशद के ही नाम पर वो 226 किसी से 3500 जो से 300 कुछ रुपिया का रसीद मिलता था यह तो समाज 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 की खुबसूरती लोग तंत्र है कोई किसी के बारे में कुछ भी बोल सकता है इसके लिए तो लोग सब्सक्राइब की जोट नहीं मिली क्या कि जेगा बीते वर्स उनके द्वारा जो तै दर से ज्यादा रा कि यह आरोप लगाने वाले के लिए कारपालक पदादिकारी अधिकारियों के साथ बैठक कर नगर परिशत चेतर में आने वाले लाखो कामरियों को ब्यातर सुविधा दिये जाने की बात कर रहे हैं इस दोरान कारपालक पदादिकारी मिर्तुन जै कुमार ने बताया कि नगर परिशत के द्वारा कामरिया सरत धालों के लिए मुकम्मल वैवस्था की जा रही है नगर परिशत चेतर में सड़क बिजली पानी स्वक्षता और सफाई पर भी सेज़ ध्यान दिया जा रहा है वही कारपालक पदादिकारी ने सभी लोगों से अपील की जिस किसी ने भी अब तक पंडा परमान पत्र दुका कार नहीं किये जाएंगे अर्शेक्टर में काम किया जा रहा है चाहे वो कामणीयों के लिए मार की सुगमता हो चाहे सफाई की विवस्था हो चाहे प्रीजल की विवस्था सोचाले आवासन ये तमाम मुद्दों पर जो नगर परिशत लगाता है अपना काम कर रही है और इसमें सभी लोगों का सयोग दी है पहचान पत्र से कब तक बनना है पंडा पहचान पत्र या दुकांदार और फोटोग्राफर का जो पहचान पत्र है वो 18 तारिक तक का डेट लाइन लखा गया है ताकि पहले वो आवेदन कर लें 18 तारिक तक तभी उनका एक दो दिन इसलिए पतलब रेजिस्टेशन करने की जो है अंतिन पिद्धी जो है 18 जुगाई की रखी गई स्मार्ट सिटी भागलपूर सवागार में कमिस्नर दिनेश कुमार की अध्यक्षता में स्रावनी मेले की तयारी को लेकर एक उच्चस्तर ये बैठक आयो जीत की गई इस बैठक में डिए जी बिवेका नंद जिलादिकारी डॉक्टर नवल किशोर चौधरी जिलादिकारी बांका स्री अंसुल कुमार वरिय पुलिस अधिक्षक आनंद कुमार वरिय पुलिस अधिक्षक बांका डॉक्टर सत्य प्रकास और वरिय पुलिस अधिक्षक पूरी हो चुकी है साथ किलो मीटर एल्टी एवी केबल और जले हुए SMDV वॉक्स का भी काम पूरा हो गया है बाका में 72 में से 70 ट्रांसफर्मरों की मरम्मत हो चुकी है और 8 अतरिक्त ट्रांसफर भी उपलब्द कराए गये हैं आयुक्त ने सभी विभागों को 18 जुलाई त बाकी है द्यम बाका ने पतनिर्मान बिभाग को रात में भी काम करने के निर्देश दिये हैं बैटक में स्वास्त विभाग, पीएचडी, भावन निर्मान और परियतन विभाग ने भी अपनी तयारियों की जानकारी दी। आयुक्त ने कहा कि सफाई करमचारी एक ही ड्रेस में रहेंगे ताकि उन्हें पहचा ना जा सके। बैटक के दरान रेलवे के अधिकारी ने बताया कि 15 एकड जमिन जिला पर्शासन के उप्योग हेतु एनोसुई परदान की गई है। सूचना एबन जन्द संपर्क विभाग ने भागलपूर और बांका में सूचना केंद्रों की अस्थापना की जानकारी दी। आयुक्त ने सभी पदादिकारियों को वाटसप ग्रूप बनाने और 18 जुलाई तक सभी कारे पूरा करने के निर्देश दिये हैं। प्रदर्शन किया गया। इस समंद में दफ़ादार चौकिदार संके राजुपाध्यक चराम बिलास पासवान ने बताया कि चौकिदारों के स्वेक्षा सेवा निब्रती के आसरितों की बाहली के आदेश निर्गत करने के बावजूद इसे बंद कर दिया गया है। वहीं आसरितों की बहाली का आदेश जारी करने की मांग की गई। रामभिलास पासवान ने यह भी कहा कि 34 वर्ष की सेवा के बाद चौकिदारों को जो एसीपी का लाब मिलता है वह परदान किया जाए। अन्यता संग उग्रा अंदोलन के लिए तयार है और आगामी रननेती के तहद 20 जुलाई को विधान सवा का घेराओ किया जाएगा। बिहार विधान सवा के उपाद्यक्च नरेंदर नारायन यादव भागलपूर में एक नीजी कारिक्रम में सामिल होने पहुचे। इस अबसर पर भागलपूर सरकिट हाउस में उन्होंने प्रेस वारता भी आय मान होता है तो नीब डालते समय साहाइक अभियंता और कारेपालक अभियंता की उपस्तिती अनिवार होनी चाहिए। धलाई के काम के दवरान भी इंजिनियर की टीम को मौके पर रहना चाहिए। या सुनिस्चित करना इंजिनियरों की जिमेदारी है कि निर्मान कारे इंजिनियरों को निलंबित कर उनके खिलाप कारवाई की गई है। इसके अलावा ग्रामिन कारे विवाग के परदान सचिप को भी हटा कर नए परदान सचिप की नियुक्ति की गई है जो अपने विवाग में बहतर कारी कर रहे हैं। हमारा कानुन बनाना निती बनाना और इंप्लिमेंट करना कार्जपादिका का करना। जिला के जिला पगाजिकारी होते हैं। परदी यहायत होते हैं। सिर्व साथे होते हैं। इस सब का धर्म होता है। इस सब का करता होता है। उसमें मैं आपको बताओं कि एक वार में कम सब्सक्राइब करते हैं कि दुनिया बीर भी नहीं हो गई है इसे मैंने केजेरों की चर्चा की टीन सेशन की में चर्चा की आपके सामने लोगों धारन हम लोगी नहीं है अच्छे दौक्टर भी है मानिय सर्वोचन नियाले दौरा 29 जुलाई से 3 अगस्त की अबदी में पहली बार राष्ट्रिय लोग अदालत का आयोजन किया रहा है इसी क्रम में भागलपूर जिला में आज राष्ट्रिय लोग अदालत का आयोजन किया गिया जिला एवं सत्रने अधीस राजेस नारायन सेवक पांडे ने भागलपूर से 5 मामले चिन्नित किये हैं जिन में पक्षकार को नोटिस दे कर बुलाया गया है इन मामलों में दोनों पक्षों के वीच वीडियो कार्ण फ्रेंसिंग के माध्यम से सुला कराने का प्रयास जिला विदिक सेवा प्रवधिकार के सदस्यों द्वारा किया जाएगा आपको बता दे कि पूरे राज्य में 120 ऐसे मामले सर्वोच नियायले दोरा चिन्नित किये गए हैं जिन में से 5 मामले भागलपूर जिला में निस्पादित किये जा रहे हैं बागलपूर के कोर्ट परिसर में आयुजित राष्टिय लोक अदालत का नित्रित्व कर रहें जिला इवं सत्र नियाय धीस ने बताया कि मुकदमों का असर व्यक्ति के विकास पर पड़ता है उन्होंने बताया कि निया भारतिय रागनी सुरक्षा सहीता एक जुलाई से लागू की गई है जिसमें पिडित पक्ष आकर सुला कर सकते हैं और सुला होने के बाद मुकदमा समाप्त हो जाता है जिलाजज ने लोगों से अपील की कि वे समसदारी दिखाते हुए किसी भी मुकदमे को सुला कर खत्म करें वही भागलपूर जिलादिकारी डॉक्टर नवल केशोर चौधरी ने बताया कि राजजे में सबसे ज़्यादा लंबित मामले बैंक रिंध से जुड़े हुए हैं जिनके निप्टारे में रिंधारकों को परिसानी होती है उन्होंने बैंक प्रवंदन से ऐसे लोगों को चिन्हित कर लोग अदालत में लाने की अपील की ताकि एनपीय होने से बचा जा सके और राजी की बदनामी ना हो जबकि SSP आनंद कुमार ने कहा कि राष्टिय लोग अदालत एक ऐसी जगह है जहां वर्सों से चल रही दोनों पक्षों का विवाद मिंटों में समाप्त हो जाता है जिसमें परिवार में सांती और खुसी का महौल बनता है पिछले कई वार से लग रहे लोग अदालत में मामलों का निपटारा हो रहा है और इससे पक्षकार लाभान भित हो रहे हैं नए पदादिकारियों और पुलीस का बोज भी कम हो रहा है उन्होंने उमीद जताई कि या परिक्रिया इसी गती से आगे चलती रही तो इसके सक परिनाम सामने आएंगे